तो आइए खुशखबरी के साथ जो है आगाज़ करते हैं शानदार न्यूज़ का, और वो ये है कि टाइगर की पॉपुलेशन जो है बढ़ गई है और वो पहुंच गई है 750 प्लस 750 से ये जो हो गई है कितनी 2976। तो पहली बात ये है कि ये किसने बताया, तो ये मैं नहीं बता रहा हूँ, ये हमारे बता रहे हैं कौन, एनवायरनमेंट वन और पर्यावरण परिवर्तन मंत्रालय के जो हेड हैं हमारे मंत्री प्रकाश जावड़ेकर साहब, उन्होंने राज्यसभा में ये बताया है कि 750 के साथ इंक्रीज होकर ये हो गई है 2976। तो सवाल ये उठता है कि पहले कितनी थी, यानी कि ये पहले थी 2018 में, अगर आप 2014 में अगर आप देखें तो ये थी 2226, यानी ट्रिपल टू सिक्स थी ये, और जब जो अब बढ़कर हो गई है 2976। तो सबसे पहले बात ये उठता है कि ये जो गणना है, ये गणना कौन कराता है, तो आपको पता होना चाहिए ये कराती है हमारी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। जी हाँ, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा जो है ये कराया जाता है। हर चार साल में ये कराया जाता है और हर चार साल में कराने के बाद 2014 में ये थी, इसकी गणना आप देखेंगे तो ये टू टू कितनी, two two triple two six थी और ये अब 750 के साथ बढ़कर 2018 में हो गई है इतनी, ठीक। और अगर आप देखें और पीछे हैं 2010 में ये थी कितनी, तो 1706। तो ये डाटा इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आपको बस ये ध्यान रखना है कि बढ़ गई है, ठीक। एक बात, अब हुआ क्या था, पिछले साल केनाइन डिस्टेम्पर एक वायरस हुआ था जो कि ना बाघों की मौत का कारण बन रहा था। ये बहुत ज़्यादा फेमस न्यूज़ में था, काफ़ी ज़्यादा केनाइन डिस्टेम्पर। एक दूसरा बाघ की और क्या मृत्यु का कारण बनता है, तो शिकार बहुत ज़्यादा किया जाता है इनका, इनके जो है नाखून और जो होता है इनकी खाल वगैरह जो बहुत ज़्यादा बिकती है, तो शिकार पोचिंग के कारण जो है इनकी संख्या में कमी आती है। साथ ही क्या होता है, कई बार ये ना बिजली के तारों के साथ जो है वह छुआ जाते हैं इन्हें, तो बिजली के तारों से करंट इन्हें लग जाता है, तो उसके कारण भी जो है इनकी मृत्यु का कारण बनता है। तो ये कुछ कारण थे मृत्यु का कारण, जिसमें सर्वाधिक आप देखेंगे मौत कहाँ हुई थी, एमपी में। तो चाहे वो शिकार हो, चाहे वो इलेक्ट्रोल्यूजन हो, यानी कि बिजली के तार की चपेट में आना, उसके कारण जो मौत हुई वो कहाँ हुई, एमपी में। दूसरे नंबर पे इस पे प्रोग्रेसिव आप रिपोर्ट देखेंगे कि ये किसके द्वारा, महाराष्ट्र के द्वारा। तो सर्वाधिक मौत जो थी वो एमपी और महाराष्ट्र में के दो उसके कारण थे लगभग ये। तो ये एक गलत लिखा हुआ है, हर साल नहीं, हर चार साल में ये गणना होती है, एनटीसीए करवाता है। जी हाँ, ये एनटीसीए करवाता है और कितने, हर चार साल में कराता है। आपने देखा कि हर चार साल में कैसे करवाता है, तो आप देखेंगे 2010 में हुई थी ये गणना, 2014 में हुई थी और अभी आ गई है 2018 में, और 2976 हो गए हैं टाइगर, जो कि एक अच्छी और खुशी की बात है। जी हाँ, और साथ ही एक यूपीएससी ने सवाल भी किया था और वो ये था, M S T R I P S क्या है, पी एस ये क्या है, ये सवाल किया था यूपीएससी ने और ये आपको यहाँ पर जवाब मिलेगा उसका। 2018 की टाइगर की गणना में ये ना आपको मोबाइल ऐप एम स्ट्राइप्स का आपको यूज़ किया गया था। अच्छा, ये जो एम स्ट्राइप्स है ये लॉन्च कब किया गया था, तो ये आपको आगे देखने को मिलेगा कि ये 2010 के लगभग शायद लॉन्च किया गया था। मैं आपको आगे दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पास लिखा हुआ है 2010 के अगल बगल ये लॉन्च किया गया था, ठीक।
बाघों की जनगण बाघों की गणना और पेट्रोलिंग के लिए यूज़ किया गया था एम एस टाइप्स। पहली बात एम एस टाइप्स है क्या? तो आप बताएँगे monitoring system for tiger intensive protection ecological status. तो इंटेंसिव प्रोटेक्शन करना है और इकोलॉजिकल स्टेटस का पता करना है, किसके तहत? तो मॉनिटरिंग सिस्टम के तहत। इसमें जीआईएस इनेबल्ड रहता है, जियोग्राफिकल इनेबल सिस्टम है ये। जियोग्राफिकल इनेबल सिस्टम कहने का साधारण मतलब ये है कि आपको उसकी एग्जैक्ट लोकेशन जो है यह जीआईएस से पता चल जाएगी, तभी तो आप उसकी मॉनिटरिंग कर पाएंगे और साथ ही आप उसका प्रोटेक्शन या प्रोटेक्शन के लिए जो भी आपको मैकेनिज्म अपनाना है वो आप कर पाएंगे। किसके? तो बाघों की। कब? 2010 में ये लॉन्च किया गया था एम एस टाइप, जो कि एन टी सी एन जो है इसी गणना में यूज़ किया था। अच्छा, इस बार की जनगणना में, इस बार की जो गणना है उसकी एक खास बात यह भी है कि पूर्वोत्तर जो कि नॉर्थ ईस्ट जिसको जो है हर बार छोड़ दिया जाता था, इस बार इस 2018 की गणना में इसको इंक्लूड किया गया। इसीलिए शायद एक कारण ये भी है कि ये जो है आपको बाघ जो है प्लस 750 देखने को मिल रहा है, ठीक। और एक और ख़ास बात यह कि नेपाल भूटान हमारे जो पड़ोसी पड़ोसी देश है उन्होंने भी इसमें सहायता की इस नेक काम में, और आपको इसका जो है वो मिल गया है शानदार तरीके से फुल फॉर्म। देखिए, क्योंकि आप बाघ को जान ही रहे हैं तो एक जो है बाघ के कंजर्वेशन के लिए बहुत ज़्यादा काम किया गया है, तो इसी कंजर्वेशन के लिए जो एक शानदार काम ये भी था प्रोजेक्ट टाइगर। ये प्रोजेक्ट टाइगर जो है वो स्टार्ट किया गया था 1973 में, नाइन टाइगर रिजर्व क्षेत्र के साथ ये स्टार्ट किया गया था और अब जो है 50 लगभग हो चुके हैं टाइगर रिजर्व क्षेत्र 50। अच्छा, गुरु घासीदास जो कि बिलासपुर वाला है हमारा, उसको जो है नया टाइगर रिजर्व क्षेत्र घोषित किया गया है गुरु घासीदास को, ठीक, बिलासपुर के पास। एक बात और ये ध्यान रखेंगे, इसलिए शायद यहाँ प्लस ना हो गई, ये इक्यावन हो जाना चाहिए, ठीक। तो खैर 50 टाइगर रिजर्व आपको पता होना चाहिए, इतना तो है ही। अगर अपडेट होता है गुरु घासीदास वाला न्यूज़ तो मैं उसको अपडेट करके आपको लिख के बता दूंगा। टाइगर रिजर्व का स्वरूप क्या होता है तो आप बताएंगे कोर एरिया होता है, यहाँ पास टाइगर रहते हैं, केवल टाइगर रहेंगे, मतलब टाइगर और वन्य जीव रहेंगे, तो टाइगर का पूरा क्षेत्र रहेगा ये। यहाँ पास मानवीय गतिविधि नहीं होगी बिल्कुल भी, कोई भी ह्यूमन रिसोर्स, कोई भी इंडस्ट्रियल गतिविधि नहीं होगी यहाँ। परिधि यानी कि ये जो परिधि है टाइगर रिजर्व के जस्ट बाहर का क्षेत्र, वो क्या कहलाता है? परिधि कहलाता है, या फिर आप इसे कहेंगे पेरिफेरल एरिया, इंग्लिश में आप इसको कहेंगे पेरिफेरल एरिया। तो ये जो परिधि है यहाँ पास मानवीय गतिविधि हो सकती है, ठीक, परिधि में, लेकिन कोर एरिया में मानवीय गतिविधि नहीं होती है। तो ये जो है परिधि हो गई और ये हो गया कोर एरिया। ये जो है परिधि यानी कि जो पेरिफेरल एरिया है ये डिसाइड कौन करता है? ये जो है गवर्नमेंट अथॉरिटी वाले लोग रहेंगे, साथ ही वहाँ की जो ग्राम पंचायत है वहाँ के लोग रहेंगे, साथ ही जो है विशेषज्ञ यानी कि एनजीओ वगैरह वाले जो लोग हैं जो टाइगर रिजर्व में कंजर्वेशन में जो काम करते हैं वो रहेंगे। तो ये होते हैं इसमें परिधि को डिसाइड करने वाला है और कोर एरिया आपको पता चल गया। ये जो टाइगर एनटीसीए या फिर आप कहें प्रोजेक्ट टाइगर जो था, ये पूरी तरीके से जो है ना central sponsored team, centrally sponsored, यानी कि सेंटर के द्वारा पैसा दिया गया इसके लिए, और इसकी नोडल एजेंसी यानी कि जो काम करता धरता और ऊपर से आपको देख रेख करने वाला कौन है, पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्री। तो ये जो है टॉप मोस्ट एजेंसी है <clears throat> जो इसको करती है। अच्छा, एक बात ये है कि ये जो गठन किया गया था हमारे किसका, ये प्रोजेक्ट टाइगर को लाने का, तो ये जो है क्यों लाया गया, तो आप बताएँगे कि ये जो है था हमारी टाइगर टास्क फोर्स, उन्होंने सलाह दी थी, उन्होंने सिफारिश दी थी टीटीएफ ने, और उसकी सिफारिश के बाद ही ये जो है लाया गया था। क्या, तो प्रोजेक्ट टाइगर। और क्या है, ये कहाँ से शक्ति प्रदान करता है, तो देखिए अगर आपको मैं ये कहूँ कि ये जो है <clears throat> पर्यावरण एक्ट के तहत अपनी शक्ति प्रदान करता है, 1980 पर्यावरण एक्ट 1980 के तहत, तो आप बोलेंगे नहीं, ऐसा नहीं है, ये प्राप्त करता है अपनी wild life protection act W P A 1972 के तहत जो है ये अपनी शक्ति प्रदान करता है कि टाइगर का कंजर्व करना है। तो ये है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, उसके तहत ही करता है। तो ये कुछ बातें थी द हिंदू के न्यूज़ की थी, इसलिए हमने देखा कि क्या कुछ हो सकता है टाइगर के जो है वह T T C A, N T C A और एम स्ट्रिप्स, और आपने देखा प्रोजेक्ट टाइगर। तो देखने के लिए धन्यवाद, कोशिश कीजिए कि शेयर कर सकें। Thank you.